भारत में ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के corona virus vaccine candidate Covishield के फ़ेज़ टू के ट्रायल्स आज से पुणे में शुरू होंगे। सुप्रीम कोर्ट आज यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर की परीक्षाओं से लेकर एक अहम फैसला सुनाने की बात थी, लेकिन वो आज नहीं सुनाया जाएगा। तिरुवनंतपुरम का प्रसिद्ध पद्मनाभ स्वामी मंदिर आज से श्रद्धालुओं के लिए खोला जाएगा। पहले ऑनलाइन बुकिंग करनी पड़ेगी और कोविड नियमों का पालन करना पड़ेगा। माता वैष्णो देवी यात्रा के लिए ऑनलाइन यात्रा रजिस्ट्रेशन और हेलीकॉप्टर की बुकिंग आज से खुल रही है। लॉकडाउन के कारण पाँच महीने बंद रही यात्रा 16 अगस्त से फिर से शुरू हुई है। अयोध्या में विवादित ढांचा विध्वंस मामले में सीबीआई की विशेष अदालत के सामने बचाव पक्ष आज अपना लिखित में जवाब दाखिल करेगा। आज ऑटो कंपनी होंडा अपनी premium hatchback Honda Jazz B S six version launch करेगी। कंपनी इसे मार्च अप्रैल में लॉन्च करने वाली थी, लेकिन लॉकडाउन के कारण ऐसा नहीं हो पाया। आज हरिद्वार में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद की बैठक होगी, जिसमें 2021 में प्रस्तावित महाकुंभ को लेकर कई महत्वपूर्ण फैसले होने की उम्मीद है। इसके अलावा कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक के एक दिन बाद सोनिया को चिट्ठी लिखने वाले तेईस नेताओं में से कुछ ने मंगलवार को सफाई दी। इन नेताओं ने कहा कि वे असंतुष्ट नहीं हैं, बदली बल्कि बदलाव के समर्थक हैं। कई नेताओं ने सोनिया गांधी के अंतरिम अध्यक्ष बने रहने का समर्थन भी किया, लेकिन अंदर ही अंदर घमासान जारी है। कोरोना से मरने वाले इक्यावन प्रतिशत मरीज साठ प्लस उम्र वाले। देश में कोरोना मरीजों का आंकड़ा करीब बत्तीस लाख हो गया है। इनमें से चौबीस लाख से ज़्यादा लोग ठीक भी हो चुके हैं। अब तक करीब उनसठ हज़ार से ज़्यादा मरीजों की मौत हो चुकी है। मरने वालों में उनहत्तर परसेंट पुरुष और इकतीस परसेंट महिलाएं थीं। मरने वालों में छत्तीस परसेंट लोग पैंतालीस से साठ साल के बीच के हैं और इक्यावन परसेंट लोग साठ या इससे अधिक आयु वाले हैं। देश में एक सितंबर से अनलॉक चार की शुरुआत के बाद से स्कूल और कॉलेज खोले जाने को लेकर चर्चा शुरू हो गई है। हालांकि स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को कहा कि सरकार की ओर से स्कूल और कॉलेज खोले जाने को लेकर अब तक कोई निर्देश नहीं दिए गए। मंत्रालय ने कहा कि जब भी फैसला होगा इसे लेकर एसओपी जारी किया जाएगा। हांगकांग में एक व्यक्ति को कोरोना का दोबारा संक्रमण हुआ है। यह दुनिया का पहला ऐसा मामला है जहां पर स्पेन से लौटे एक तैंतीस वर्षीय IT professional में साढ़े चार महीने में दोबारा संक्रमण हो गया है। कोरोना से उबरने के बाद दोबारा संक्रमण सामने आने से इम्यूनिटी पर भी एक नई बहस शुरू हो गई है। भारतीय रिजर्व बैंक ने साल 2019-2020 के दौरान एक भी 2000 रुपये का नोट नहीं छापा है। इस दौरान 2000 के नोटों का सर्कुलेशन भी कम हुआ है। यह जानकारी आरबीआई ने साल 2019-20 की सालाना रिपोर्ट में दी। इसके मुताबिक पिछले तीन साल से साल के दौरान 500 और 200 रुपए के छोटे नोटों का प्रचलन काफ़ी बढ़ा है। कोरोना संकट के बीच चौदह सितंबर से संसद का मानसून सत्र शुरू हो सकता है। इसके लिए कैबिनेट कमेटी ने लोकसभा अध्यक्ष को प्रस्ताव भेजा है। सत्र एक अक्टूबर तक चलने की तैयारी है। इसके लिए सभी सदस्यों को आरोग्य सेतु डाउनलोड करना होगा और सोशल डिस्टेंसिंग रखनी होगी। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में अब ड्रग्स का एंगल भी सामने आ रहा है। ईडी ने सुशांत और रिया चक्रवर्ती के बीच हुई व्हाट्सएप चैट का ब्यौरा सीबीआई और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को दे दिया है। मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रिया ड्रग्स का इस्तेमाल और डीलिंग कर रही थी। प्रशांत भूषण से जुड़े अवमानना मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला मंगलवार को सुरक्षित रख लिया। कोर्ट ने कहा, भूषण को अभिव्यक्ति की आज़ादी है, लेकिन वे अवमानना पर माफ़ी नहीं मांगना चाहते। हमने उन्हें समय दिया, लेकिन जब कि आप किसी को चोट पहुंचाते हैं तो माफ़ी क्यों नहीं मांग सकते?